Nagpur जिला परिषद में 5 अक्टूबर को ओबीसी की 16 सीटों के लिए होने वाला उपचुनाव यहाँ की सत्ता का समीकरण बदल सकता है। कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस भले ही आघाड़ी कर चुनाव लड़ रही हो, लेकिन बीजेपी और शिवसेना दोनों ही सभी 16-16 सीटों पर उम्मीदवार उतार चुकी है। सभी पार्टियों के उम्मीदवारों का चुनाव प्रचार भी शुरू हो गया है। बीजेपी के पास उसकी चार सीटें रद्द होने के बाद 15 सीटें बची हुई है। कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस मिलाकर फिलहाल 30 सीटें हैं। कहा जा रहा है कि अब बीजेपी सत्ता में वापसी के लिए पूरा जोर लगाने में जुट गई है। साम दाम की रणनीति पर काम शुरू कर दिया गया है। बीजेपी 16 में से कम से कम 12 सीटें जीतने का जी तोड़ प्रयास करने की पूरी तैयारी में है, ताकि 6 अक्टूबर को जब परिणाम आए तो उसकी कुल सदस्य संख्या 27 तो हो ही जाए। अगर 16 में से 12 सीटें भी बीजेपी ने हासिल कर ली तो वह गेम चेंजर हो सकती है। शिवसेना को कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस ने इस उपचुनाव में अलग थलग पर पल्ला झाड़ लिया है। इससे शिवसेना खेमे में भारी रोष है। 16 सीटों में से अगर उसने भी इस बार तीन से चार सीटें हासिल कर ली तो वह सभापति पद की मांग के साथ बीजेपी के साथ आ सकती है। ये भी चर्चा चल रही है कि शेकाप को भी सभापति पद देकर अपने पाले में बीजेपी ला सकती है। ये सब चुनाव परिणाम आने के बाद ही देखने को मिलेगा, लेकिन ग्रामीण राजनीति में रुचि लेने वाले जानकारों का गणित फिलहाल तो इसी तरह का चल रहा है। सभी 16 सीटों पर नुक्कड़ सभा भी शुरू होने की जानकारी है। अब तक के लगभग दो वर्ष के कार्यकाल में सत्ताधारी कांग्रेस को कोरोना के कारण दुर्भाग्य से अच्छी तरह कार्य करने का अवसर नहीं मिल पाया है। सरकार से निधि नहीं मिलने के चलते अनेक व्यक्तिगत लाभ की योजनाओं और विकास कार्य बुरी तरह प्रभावित हुए हैं। किसानों को भी समय पर मदद नहीं मिली है, जिसका विपरीत प्रभाव उपचुनाव में पड़ सकता है।